तो वहीं इन दिनों उत्तरकाशी मुख्याले से महेच चार किलोमीटर दूर स्यूणा गाओ के ग्रामीडों के वीडियो आए दिन सोशल मीडिया पर वाइरल हो रहे हैं जिसमें वो उफवंती गंगा भागिवाती नदी को पार करते दिखाए दे रहे हैं बतादे कि उत्तरकाशी जला मुख्याले से स्यूडा गाओ की दूरी महेच चार किलोमीटर की है मटवाडी ब्लॉक के इस गाओ में 35 से ज्यादा परवार रहते हैं यहां बीते कई सालों से ग्रामीड गाओ को जूला पोल या सडक से जोड़े जाने की मांग कर रहे हैं लेकि आपको बतादे कि लगातार बारिश का दौर जारी है और इसी बीच यह तस्वीरे साफ बया कर रही है कि जो नदिया है उनका जलस्तर लगातार बढ़ता जारा है वही उत्तरकाशी से एक ग्राम से तस्वीरे सामने आ रहे हैं जहां लोग जान जोकिम में डालकर नदी को पार करते हुए दिख रहे हैं साथी आपको बता दे कि वहाँ पर लोग मूलबूत सुविधाओं से भी वंचित हैं और लगातार ब्रशासन से मांग की जारी है कि उनके ग्राम को शहर से जोड़ा जाए लेकिन अभी तक उनकी मांगों पर किसी भी तरीके का आश्वासन न नहीं दिया गया है इस खबर पर तमाम जानकारी के साथ उत्तरकाशी से समवादाता विनीद कंस्वाल हमारे साथ जुड़ गये हैं विनीद जिस तरह के स्यूड़ा गाओ के ग्रामीर इस वक्त काफी परिशान नजब आ रहे हैं क्योंकि जलिस्तर नदियों का बढ़ता ज नहीं परिशासन और नहीं सरकार जियान देती नजर आ रही है जिस तरह से उत्रा खन की बात निजा है तो तरकाशी दुरिस्ट चेत्र है यहां पर जिस तरह से मौसम करवट बदल रहा है और लगब पूरे चेत्र में जो जल्ब से लोगों को दो चार होना पड़ रहा है क अगर जिस तरह से भागिरेती का जल अस्तर बढ़ा हुआ है उसको अपनी जयान जोखिम में डालकर लोगों को इस रास्ते निकलना पड़ रहा है मगर प्रशासन की तरफे कोई भी ध्यान इस पर देखता नजर नहीं आ रहा है वहीं विनित अगर बात कर बें तो लगाता काफी समय से देखा गया है कि गाओं को सड़क से जोडने की मांग लगातार की जा रहिए क्या लगता है कि प्रशासन इस पर क्या ले सकता है और अभी जस तरीके से समस्या बढ़ती जा रहे और क्या कुछ मांगे एं गरामिडों की जी बिल्कूर जस तरह से संगा परर्जाशन अब गंगोत्री दाम की वात टीजा है। सब्सक्राइब को अपडेट मोर पे रखा गया है मगर जिस तरह के हालात लगातार उत्रा खंट के उस सरकाश में देखने को मिल रहे हैं ये बड़ी मुश्किले थड़ी हो सकती है क्योंकि कावरी यात्रा भी यहां पर चल लिए कही जगांपे पहालू का शूपता जो लगा लगातार तिल्सला जारी है उसमें प्रशासन को पर भी कई सवार बंते नजर आ रहे हैं क्योंकि लगातार सरकों के बशाल होने के बाब दूद भी प्रशासन की यात्रों को करने में नाकाम बना हुआ है ठीक है विनीत कंस्वाल आपका बहुत-बहुत धनेवाद हमारे सा लगातार प्रशासन से गुहार लगा रहे हैं कि उनको गाउ को सड़क के मार्ग से जोड़ दिया जाए